परिचाए. क्या कोई मुझे बता सकता है कि बहुपद क्या होते हैं? कोई बहुपद ऐसे पदों से मिलकर बना होता है जिन्हें केवल जोडा, घटाया या गुणा किया जा सकता है. बहुत अच्छे और एक कोटी वाले बहुपदों को हम क्या कहते हैं? रहकिक बहुपद. और दूसरी कोटी वाले बहुपद को क्या कहते हैं? दूई घातिये बहुपद. बिल्कुल ठीक. क्या आप जानते हैं कि एक्स में कोई दूसरी कोटी का बहुपद, एक दूई घातिये समिकरण भी कहलाता है? चलिए, आज हम दूई घातिये समिकरणों के बारे में सीखेंगे. आईए, शुरू करें. उत्तेशे इस पाट के अन्त में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. दूई घातिये समिकरण का विशलेशन करना. दूई घातιये समिकरण को हल करना. दूई घातिये समिकरण के अनूप्रयोगों और इसकी पधती को समझना. दुई घात समिकरण दुई घात ये समिकरण क्या है? एक दुई घात ये समिकरण का मानक रूप कुछ इस प्रकार का दिखता है AX वर्ग प्लस BX प्लस C बराबर 0 अक्षर A, B और C गुणांख है उनके कोई भी मान हो सकते हैं केवल A का मान 0 नहीं हो सकता अक्षर X चर या अग्यात है आईए एक उधारन लें दो X वर्ग प्लस 5X प्लस 3 बराबर 0 उप्रोक्त समिकरण में A बराबर 2, B बराबर 5 और C बराबर 3 है बीजगनित की आधार भूत प्रमे से हम निशकर्ष निकाल सकते हैं कि दोई घातिये समिकरण में दो मूल होते हैं दोई घात समिकरण दोई घातिये समिकरण को किस प्रकार हल करते हैं दोई घातिये समिकरण के लिए मूल A X वर्ग प्लस B X प्लस C बराबर 0 है B वर्ग माइनस 4AC के मान को शब्द विविक्तिकर यानि D से निरूपित करते हैं इसकार्थ है D बराबर B वर्ग माइनस 4AC एक यदि D बराबर 0 ने तो दुई घातिय समिकरन का केवल एक वास्तविक मूल होता है X बराबर माइनस B बटे 2A 2. यदि D शुने से अधिक है तो दुई घातिय समिकरन के दो वास्तविक और भिन मूल होते है X बराबर माइनस B प्लस माइनस वर्ग मूल D बटे 2A 3. यदि D छोटा है शुने से तो दुई घातिय समिकरन के दो अवास्तविक और सम्मिश्र मूल होते है X पराबर माइनस B प्लस माइनस आयोटा वर्ग मूल माइनस D बटे तो A जहां आयोटा कालपनिक संख्या है। उधारण X के लिए समिकरण को हल करें X वर्ग प्लस 12X प्लस 36 बराबर 0 हल गुणांख है A बराबर 1, B बराबर 12, C पराबर 36, D बराबर B वर्ग माइनस 4AC D बराबर 12 वर्ग माइनस 4 गुणां एक गुणां 36 बराबर 0 क्यूंकि D बराबर है 0 के इसलिए मूल है बराबर माइनस 12 वर्टे 2 गुणां एक इसे हल करने पर हमें प्राप्त होता है बराबर माइनस 6 एक्स के लिए समीकरण को हल करें 5X वर्ग प्लस 6X प्लस 1 बराबर 0 हल गुणांख हैं A बराबर 5, B बराबर 6, C बराबर 1 D बराबर B वर्ग माइनस 4AC D बराबर 6 वर्ग माइनस 4 गुणा 5 गुणा 1 बराबर 16 क्यूंकि D अधिक है 0 इसलिए मूल है बराबर माइनस 6 प्लस माइनस वर्ग मूल 16 बटे 2 गुणा 5 बराबर माइनस 6 प्लस माइनस 4 बटे 10 हल करने पर हमें प्राप्त होता है बराबर माइनस 1 माइनस 0.2 एक्स के लिए समीकरण को हल करें 5X वर्ग प्लस 2X प्लस 1 बराबर 0 हल गुणांख हैं A बराबर 5, B बराबर 2, C बराबर 1 D बराबर B वर्ग माइनस 4AC D बराबर 2 वर्ग माइनस 4 गुणा 5 गुणा 1 बराबर माइनस 16 क्योंकि d कम है 0 असे इसलिए mol है बराबर minus 2 plus minus आयोटाव वर्ग mol 16 बटे 2 गुणा 5 बराबर minus 2 plus minus 4 आयोटाव बटे 10 हल करने पर हम प्राप्त करते हैं बराबर minus 0.2 plus minus 0.4 आयोटाव क्या आप जानते हैं? भारतिये कणितक के प्रह्म गुप्त को प्रथम व्यक्ति माना जाता है जिन्होंने दुई घातिये सूत्र का अभिश्कार किया। प्रावलोकन करने का एक तरीका भी विक्सित किया। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। एक दुई घातिये समिकरण का मानक रूप इस तरह दिखता है। AX वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 अक्षर A, B और C गुणांख है। उनके कोई भी मान हो सकते हैं केवल A का मान 0 नहीं हो सकता। अक्षर X चर या अग्यात है। दुई घातिये समिकरण के दो मूल होते हैं। बी वर्ग माइनस 4 A C के मान को शब्द विवक्तिकर यानी D से निरूपित करते हैं। एक यदि D बराबर 0 है, X बराबर माइनस B बटे 2 A। दो यदि D 0 से अधिक है, तो X बराबर माइनस B प्लस माइनस वर्ग मूल D बटे 2 A। तीन, यदि D छोटा है 0 से, तो X बराबर माइनस B प्लस माइनस आयोटा वर्ग मूल माइनस D बटे 2 A।